नमस्कार छात्रों, Army Public School Delhi Cantt से मैं दयावती आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम समझेंगे पाठ दो, बचपन, जो कि कक्षा छठी की पाठ्यपुस्तक में संकलित है। इस पाठ की लेखिका हैं कृष्णा सोबती जी। कृष्णा सोबती जी भारतीय साहित्य में अपनी संयमित अभिव्यक्ति और साफ सुथरी रचनात्मकता के लिए जानी जाती हैं। कम लिखने को वे अपने परिचय मानती थीं। पाठ का सारांश कुछ इस प्रकार है। लेखिका कृष्णा सोबते दादी या नानी के उम्र की हैं। परिवार के लोग उन्हें जीजी कहते हैं। इस उम्र में वह अपने आप को बुजुर्ग महसूस करती हैं क्योंकि उनका जन्म पिछली शताब्दी में हुआ था। अपने बचपन के बारे में बताती हुए वह कहती हैं कि तब से अब तक उनके पहनावे में काफ़ी बदलाव आया है। पहले वो गहरे रंग के कपड़े पहनती थी, अब हल्के रंग के, क्योंकि पहले बचपन था और बचपन में गहरे रंग के कपड़े अच्छे लगते हैं पहनने, किंतु आज वो बुज़ुर्ग हो चुकी हैं, इसलिए वो हल्के रंग के कपड़े पहनती हैं। उन्होंने अपने बचपन की कई फ्रॉकों के बारे में बताया है, जिसमें फ्रिल लगी होती थी। वे बालों में रिबन बांधती थी। उन्हें अपनी ट्यूनिक, मोज़े और स्कर्टिंग आज भी याद है। बचपन में इतवार की सुबह वो अपने मोज़े धोती थी, जूते पॉलिश करने होते थे उन्हें। यहाँ तक कि हर शनिवार को लेखिका को ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था और जिसकी गंध लेखिका को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। लेखिका अपने बचपन की तुलना आज के समय से करती हुई कहती हैं कि तब रेडियो, टेलीविज़न या ग्रामोफोन नहीं हुआ करता था। तब की कुल्फ़ी आइसक्रीम में बदल गई है और शरबत कोल्ड ड्रिंक में बदल गए हैं, यानी कि समय में काफ़ी परिवर्तन आ चुका है। बचपन में लेखिका भाई बहनों के संग शिमला मॉल से ब्राउन ब्रेड लाया करती थी। हफ्ते में एक बार उन्हें चॉकलेट खरीदने की भी छूट थी और सबसे ज़्यादा चॉकलेट लेखिका के पास ही हुआ करती थी। लेखिका हमेशा रात के खाने के बाद बिस्तर में घुसकर चॉकलेट का मज़ा लेती थी। उन्हें शिमला के खट्टे मीठे फल आज भी याद हैं। किस तरह से छुटपन में वो शिमला रिज पर घोड़ों की सवारी का आनंद उठाया करती थी, वो उन्हें आज भी याद है।
तो छात्रों, इस पाठ को और अच्छे से समझने के लिए हम इन कुछ प्रश्नों को भी जान लेते हैं। लेखिका का जन्म किस सदी में हुआ होगा? तो इसका जवाब होगा बीसवीं सदी में। बचपन में लेखिका ने इनमें से क्या नहीं पहना था? तो इसका उत्तर बच्चों होगा चूड़ीदार कुर्ता। हर शनिवार लेखिका को क्या पीना पड़ता था? Olive oil. चश्मा लगाने पर लेखिका को चिढ़ाते हुए भाई ने क्या कहा? तो उसके चचेरे भाई उसे क्या कहकर चिढ़ाते थे? लंगूर। परिवार के लोग लेखिका को क्या कहते थे? जी जी। लेखिका ने इनमें से कौन सी पोशाक नहीं पहनी? तो उसका जवाब रहेगा जीन्स। उन दिनों घरों में मनोरंजन का क्या साधन था? तो ग्रामोफोन और रेडियो। इनमें से कौन सी ड्रिंक लेखिका के बचपन में नहीं थी? पेप्सी, क्योंकि पेप्सी आज मिलती है, लेकिन जब लेखिका छोटी थी तब उस समय पेप्सी नहीं हुआ करती थी। आँख पर चश्मा लगाया ताकि सुझे दूर की। यह लड़, यह नहीं लड़की को मालूम, सूरत बनी लंगूर की। ये कुछ वाक्य हैं जिनको कहकर उनके चचेरे भाई हमेशा उन्हें चिढ़ाया करते थे और लेखिका यह सुनकर बहुत ही नाराज़ भी होती थी, है ना। उसके बाद भी कहती थी, शेर बुरा ना लगा। लेखिका को आज भी याद है कि किस तरह से वो जो चश्मा वो लगाती थी उनके चेहरे से घुल मिल गया था और जब भी वो चश्मा उतार कर रख देती थी तो चेहरा उन्हें खाली खाली सा लगने लगता था। उन्हें आज भी याद है किस तरह से उनके पास एक टोपा, काली फ्रेम का चश्मा, लंगूर की सूरत जो उसका चचेरा भाई कह के उसको चिढ़ाता था, यानी कि बचपन की अधिकतर घटनाएँ उनको आज भी याद हैं। तो बच्चों, पाठ का सारांश कुछ इसी तरह से इसी प्रकार है। इस पाठ में कृष्णा सोबती जी अपने बचपन की घटनाओं के बारे में हमें बताती हैं और ये समझाने का प्रयास करती हैं कि किस तरह से उस ज़माने में और आज वर्तमान युग में कितना परिवर्तन हो गया है और यही इस पाठ में उन्होंने हमें बताया है। धन्यवाद।